नमस्कार दोस्तों, साउथ अफ्रीका में कोरोना वायरस का जो नया स्ट्रेन पाया गया है, नया वेरिएंट पाया गया है, क्या उसके खिलाफ वैक्सीन काम करेगी? तो इसके बारे में आगे वीडियो में हम चर्चा करेंगे। मैं डॉक्टर Prashant More, आपका स्वागत है Doctor PM channel पर। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए। आखिर तक मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, अभी दुनिया में जो ज़्यादा वेरिएशन हुए कोरोना वायरस में, एक हुआ है ब्रिटेन में और दूसरा साउथ अफ्रीका में। ब्रिटेन में जो वेरिएशन हुआ है ये काफ़ी इन्फेक्शियस है, मतलब एक आदमी से दूसरे आदमी को ये ज़्यादा स्प्रेड होता है, ज़्यादा लोगों को इन्फेक्ट करता है और इसकी वजह से इंग्लैंड में जो कोरोना वायरस के केसेस है काफ़ी बढ़ चुके हैं और इसकी वजह से वहाँ के हॉस्पिटल फुल हो गए हैं। इंग्लैंड ने अभी दोबारा लॉकडाउन शुरू किया है। तो ये जो नया स्ट्रेन है इंग्लैंड में आया है, उसमें कहा गया है कि इस स्ट्रेन के खिलाफ जो फाइजर की वैक्सीन है वो काम करेगी। इवन जो ऑक्सफोर्ड की जो वैक्सीन है जिसका अभी टीकाकरण इंग्लैंड में शुरू हुआ है, तो ये भी इस स्ट्रेन के खिलाफ काम करती है। तो अभी एक नई स्ट्रेन आई है साउथ अफ्रीका में और इसके केसेस साउथ अफ्रीका के बाहर बाकी देशों में भी देखे गए, ब्रिटेन में, अमेरिका में, जापान में, यहाँ भी इस वेरिएंट को देखा गया है। तो ये वेरिएंट जो है ये भी ज़्यादा स्प्रेड करता है। और अभी कुछ साइंटिस्ट जो है वर्ल्ड के, जैसे इंग्लैंड के साइंटिस्ट है, उनका कहना है कि जो स्पाइक प्रोटीन है कोरोना वायरस का, जो अफ्रीका का स्ट्रेन है उसमें जो उस काफ़ी बदलाव हो गया है। तो इसकी वजह से ये जो वैक्सीन है इसके खिलाफ काम करेगी या नहीं ये बता नहीं सकते हैं। कुछ साइंटिस्ट तो कह रहे हैं कि काम नहीं करेगी और कुछ कह रहे हैं कि कम करेगी। तो दोस्तों, इसके बारे में जो फाइज़र कंपनी है इनको पूछा गया है कि आपकी वैक्सीन ये साउथ अफ्रीका में जो स्ट्रेन पाया गया है, अफ्रीका में जो नया स्ट्रेन देखा गया है, क्या इसके खिलाफ काम करेगी या नहीं? तो इसके बारे में उनका कहना था कि अभी इसके ऊपर हम स्टडी कर रहे हैं और अभी कंफर्म नहीं कर सकते। तो दोस्तों, और आगे उन्होंने ये भी कहा कि अगर वैक्सीन काम नहीं करती है तो हम छः हफ्ते के अंदर इस वैक्सीन में कुछ चेंजेस कर सकते हैं और इसके बाद ये वैक्सीन इस वेरिएंट के खिलाफ भी काम करेगी। तो दोस्तों, अगर कोई बहुत ज़्यादा वेरिएशन आता है और उसमें पुरानी वैक्सीन काम नहीं करती है तो उसमें चेंजेस करके ये वैक्सीन वैसे बनाई जा सकती है। दोस्तों, जैसे स्वाइन फ्लू है, इसमें काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन होते हैं हर साल, तो हर साल जो है इसके वैक्सीन में चेंज होता है और हर साल इसका बूस्टर डोज लेना पड़ता है और फिर ये नए वेरिएंट्स के खिलाफ काम करती है। तो अभी एकदम इस अफ्रीका का जो वेरिएंट है उसके खिलाफ वैक्सीन काम नहीं करेगी ये कहना प्री मैच्योर होगा। अभी साइंटिस्ट कह रहे हैं कि ज़्यादा वेरिएशन है इसलिए डाउट है कि वैक्सीन काम करेगी या नहीं, लेकिन कुछ हद तक तो ये वैक्सीन ज़रूर काम करेगी। और ऐसा देखा जाता है कि वैक्सीन काम नहीं कर रही है या पेशेंट सीरियस हो रहे हैं नए वेरिएंट की वजह से, ये बिल्कुल ऐसा नहीं है कि नया जो वायरस है ये पहले से ज़्यादा सीरियस है या ज़्यादा लेदल है, लेकिन ये ज़्यादा स्प्रेड करता है। तो अगर ऐसा भी देखा जाता है कि वैक्सीन नहीं काम कर रही है तो छः हफ्ते के अंदर ऐसी वैक्सीन बनाई जा सकती है। इसलिए बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। वायरस में म्यूटेशंस होते हैं, वायरस में चेंजेस होते रहते हैं और वैक्सीन में पूरे दुनिया में इतना काम चल रहा है, काफ़ी सारे वैक्सीन बन रहे हैं। साठ वैक्सीन सभी जो है फेज़ टू और फेज़ थ्री के ट्रायल्स में है। तो कोई भी वेरिएशन आता है कोरोना वायरस का तो भी अभी उसके खिलाफ जो वैक्सीन है छः हफ्ते के अंदर बनाई जा सकती है। दोस्तों, इसके अलावा आपका कोई सुझाव है या सवाल है, इसके बारे में कमेंट बॉक्स पे लिखना ना भूलें। धन्यवाद।